हे गाईज दिस इस आर्थी और वेलकम टू लार्न लाइवली तो दोस्तों आज मैं आप लोगों किसा शेयर करने वाले एक छोटा सा रिव्यू जो कि आपके लिए बहुत बहुत बहुती जादा हेलफुल होने वाला है मेरे से मेरे कुछ दोस्तों ने पूछा कि आर्थी कोई एक ऐसा वनिला एसेंस बताओ जो कि सस्ता भी हो और अच्छा भी हो आप इसे आइस्क्रिम में भी यूज़ कर सकते हैं और बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं पुडिंग हो गई, डेजर्ट्स हो गई बेकिंग हो गई, आपकी केक, पेस्ट्रीज और सारी चीज़े इसमें आती हैं आप इसको डाली और बहुत ही कम कॉंटिटीज की डाल कर अप एकदम पर्फेक्ट एकदम फ्लेवर फुल वनीला कीक, वनीला पेस्ट्रीज, वनीला पुडिंग, वनीला कस्टर्ड, वनीला आइस्क्रिम और बहुत सारी चीज़ें तो मैं आपको बताती हैं उस प्रोड़क्त का नाम, उस प्रोड़क्त का नाम है दोस्तो ओस्रो, दोस्तो ओस्रो वनीला से बहुत ही अच्छा प्रोड़क्त है, आप इसे ओनलाइन बाई कर सकते हैं, मैंने इसे ओनलाइन ही मंगाया है, और यह प्रोड़क्त मुझे मिला only 150 rupees में और इसकी quantity है 30 ml तो दोस्तों जो मैंने flavor लिया है वो है Osro French Vanilla flavor and this one is the bestest one क्योंकि मैं इसे try कर रही हूँ यह मेरी second bottle है और मैं finally इसका review आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ तो अगर आप vanilla essence कोई अच्छा reasonable price में चाहते हैं तो आप इसे ले सकते हैं क्योंकि मैंने इसे use करने से पहले कई सारे vanilla essence use किये हैं जो कि आपको 29, 30, 40, 50 rupees तक में मिल जाते हैं लेकिन उसका taste उतना अच्छा नहीं होता है जो हमारा cake होता है उसका taste बहुत ही अजीव सा हो जाता है just because of vanilla essence और vanilla essence इसलिए नहीं होता है कि आपके cake के taste को बिकार करें vanilla essence इसलिए होता है कि आपके cake के taste को enhance करें बहुत ही अच्छा एक flavor देता है vanilla essence इसलिए मैं आपको suggest करूँगी और recommend करूँगी आप Osro French vanilla flavor essence ही buy करें मैं इसके link description box में share कर दूँगी आप वहाँ से online buy कर सकते हैं तो दोस्तों मैं जल्दी से आपको इसकी packaging भी दिखा देती हूँ आप देख सकते हैं छोटा सा है बहुती 30 ml वैसे इसकी quantity है तो आईए हम इसको open करके देखते है ये देखिए आप देख सकते हैं इसको किस तरीके से pack किया गया है बहुती अच्छे से इसकी packaging है वाओ ये देखिए इसमें इसको cover किया गया है आपको मैं यहाँ पे एक चीज बताना चाहूँगी इसकी जो bottle है वो glass की है इसलिए इसको इस तरह से cover किया गया है ताकि ये टूटे ना तो आप इस पे थोड़ा ध्यान दीजेगा इस पे क्या लिखा हुआ है मैं आपको इसकी बारे में थोड़ा बता देती हूँ तो ये आपका करीब दो साल तक चलने वाला है manufacturing date आप देख लें उसके बाद आप इसे दो साल तक यूज कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है लंबे समय तक आप इसको यूज कर सकते हैं असा नहीं कि बहुत ही जल्दी खराब होने वाला product है और दोस्तो सबसे अच्छी बात दिये हैं कि ये 100% wedge है इसमें कोल भी preservative यूज नहीं हुए है और ये spirit free भी है तो दोस्तो हमने बाहर से तो इसकी packaging देख लिए आई अब हम इसको खोल के भी देख लेते हैं थोड़ा बहुत ही अच्छा इसकी cap है और दोस्तो एक और अच्छी बात आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक nozzle लगी हुई है ड्रॉपर की तरह तो बहुत ही अच्छा product आपको 150 रुपीज में मिल रहा है मैं जरूर चाहूँगी कि आप इसे एक बर ट्राइ करें ये आपका lifetime favorite बने वाला है तो दोस्तो आपको आज कहीं मेरा छोटा से review कैसा लगा I hope कि यहाप के लिए बहुत ही helpful होगा मैं आपको जल्दी मिलती हूँ एक next video के साथ till then आप अपना ख्याल रखें और मेरे next video का वेट करें बाबाई